Hello friends, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं technical Sokil. Friends, जैसा कि आप देख सकते हैं, यह है एक glow plug जो कि जीप और कारों के अंदर लगता है और भी फोर व्हीलर व्हीकल्स है उनके अंदर भी ये लगता है। और ये नया कितने का आता है और पुराना कितने का आता है ये बताने के साथ साथ friends मैं आज की इस वीडियो में आपको इसके तीन useful idea बताऊंगा विद प्रैक्टिकल, जो कि हमारे बहुत ही काम में आने वाली चीज़ है और आपको ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगी। तो friends, ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऑल पे क्लिक कर ले। तो चलिए friends, स्टार्ट करते हैं ये वीडियो।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं friends, यह है एक glow plug जो कि जीप और कारों के अंदर लगता है और ये हीटिंग के काम में आता है उनके अंदर। तो आप यूँ मान के चलिए कि ये एक heating element है 12 वोल्ट का। और ये देखिए यहाँ पर ये मैंने पुराना ही परचेज किया था जहाँ पर मोटर पार्ट्स के सामान मिलते हैं, तो वहाँ से ये मैं पचास रुपये में लेके आया था। तो ये बिल्कुल आसानी से पचास साठ रुपये में मिल जाता है वैसे। और अगर आप इसे नया परचेज करना चाहते हैं तो ये बिल्कुल आसानी से मिल जाता है सौ डेढ़ सौ रुपये में, एक सौ पिचासी, अस्सी, एक सौ सत्तर, अलग अलग कंपनियों के हिसाब से। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि मैं इसके तीन useful idea आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस glow plug के इस तरह से वायरिंग कर लेंगे जैसा कि मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। नीचे की तरफ अलग और जो ऊपर की तरफ नट कसा हुआ है वहाँ पर अलग। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि इसमें कोई पॉजिटिव नेगेटिव होता है, आप जैसे चाहे मर्जी यहाँ पर वायरिंग कर सकते हैं, लेकिन अलग-अलग। तो यहाँ पर मैंने रेड और ब्लैक वायर लिए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये मैंने पॉजिटिव और नेगेटिव के हिसाब से लिए हैं। ये सिर्फ मैं आपको समझाने के लिए कि मैं अलग-अलग वायर लिया हूँ। तो देख सकते हैं friends, इस तरह से हम वायरिंग कर लेंगे। तो तीन useful ideas में से सबसे पहला मैं आपको बताता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे friends, यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं ये आयरन की बिट है, 25 वाट के जो आयरन आते हैं उनकी बिट है। और यहाँ पर ये देखिए ये अलग-अलग प्रकार की है। तो उन दोनों बिटों में से आप यहाँ पर देख सकते हैं ये 25 वाट का आयरन है और इसके अंदर एक बिट लगी हुई है जो कि यहाँ पर ये वाली है। तो ये दोनों बिटें आयरन के अंदर बिल्कुल आसानी से लग जाती है, लेकिन यहाँ पर हम लगाने वाले हैं इस glow plug के अंदर। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये वाली भी लग जाएगी और यहाँ पर ये वाली भी लग जाएगी बिल्कुल आसानी से। तो यहाँ पर हम ये वाली लगाने वाले हैं फ़िलहाल। तो अब आप समझ गए होंगे friends कि हमारा सबसे पहला आइडिया क्या है glow plug का। जी हाँ friends, आप बिल्कुल सही है, हम glow plug के द्वारा सोल्डरिंग का काम करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इन वायरिंग के आगे बैटरी क्लिप्स लगा लेते हैं। अब friends इन दोनों वायरों के अंदर से हम किसी भी एक वायर के अंदर ये स्विच जोड़ देते हैं।
अब यहाँ पर हम एक लोहे की पत्ती को इस तरह से मोड़ के आकृति दे देंगे ताकि हम यहाँ पर एज ए आयरन स्टैंड का काम ले सके। और यहाँ पर आप देख सकते हैं Friends, ये है एक 12 वोल्ट की बैटरी। आप यहाँ पर कैसी भी बैटरी ले सकते हैं, चाहे वो कार बैटरी क्यों ना हो या फिर बाइक बैटरी भी ले सकते हैं। यहाँ पर फ़िलहाल मैं ये यूपीएस की बैटरी लिया हूँ और यहाँ पर कोई भी इशू नहीं है पॉजिटिव नेगेटिव का। आप कोई भी टर्मिनल किधर भी लगा सकते हैं क्योंकि glow plug में ऐसा कुछ नहीं होता पॉजिटिव नेगेटिव। तो चलिए यहाँ पर हम इनको लगा देते हैं और यहाँ पर ऑन कर देते हैं स्विच को। अब आप देखिए Friends किस तरह से हमारा बहुत ही शानदार तरीके से ये soldering iron का काम करता है glow plug. तो glow plug की एक ख़ास बात है कि ये तुरंत गर्म हो जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं Friends. देख तो नहीं पाओगे यार, कुछ दिखाना ही पड़ेगा आपको करके। तो यहाँ पर ये देखिए ये हीट होना स्टार्ट हो गया है और अब तो आपको दिख भी रहा होगा यार, क्योंकि धुआं भी उठ रही है अब तो। तो चलिए मैं आपको इस पीसीबी के अंदर कुछ सोल्डरिंग करके बताता हूँ और कुछ कंपोनेंट्स निकाल के बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बिट है वो ब्लैक सी हो गई है जो कि होती है। तो यहाँ पर हमने glow plug को ऑफ कर दिया है और अब आप देख सकते हैं कितनी आसानी से यहाँ पर जो सोल्डरिंग है वो हो रही है। लेकिन Friends ये पीछे की तरफ से हीट होना स्टार्ट हो गया है जहाँ पर पकड़ने की जगह है। तो चलिए यहाँ पर भी हम कुछ जुगाड़ कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पत्ती ले ली है लोहे की, तो इसका हम पकड़ने के लिए जुगाड़ बना लेते हैं। तो चलिए अब हम वापस से काम पे लगते हैं। तो यहाँ पर मैंने स्विच को वापस से ऑन कर दिया है। तो यहाँ पर हम इसको प्लायर के द्वारा भी पकड़ सकते हैं। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि हम इस glow plug को इमरजेंसी में यूज में ले सकते हैं इस तरीके से। तो यह था Friends glow plug का पहला useful idea यानी soldering iron. और अब मैं आपको बताता हूँ दूसरा useful idea. तो इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे पैनासोनिक और एवरेडी के दो सेल। मजाक कर रहा हूँ यार, कोई से भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हमें वैसे भी इनका जो ऊपर का कवर है वो उतारना है। तो इस तरह से हम इनका ऊपर वाला जो कवर है उसको उतार लेंगे। तो यहाँ पर ये सेल डेढ़ लेने हैं। कहीं आप समझो कि यार technical sokil सर ने कहा था कि दो नए सेल लेने हैं एवरेडी और पैनासोनिक के, क्योंकि यार हमें इसकी ऊपर वाली चद्दर ही तो चाहिए, या फिर आप अलग से भी ले सकते हैं एक लोहे की चद्दर। तो इनमें से एक चद्दर की हम इस तरह से इसकी कटिंग कर लेंगे।
अब हम इस चादर की एक कॉपी टाइप में बनाएंगे जो कि मैंने पहले ही एक कागज़ पे बना के देख लिया था। तो आपको भी यहाँ पर इसी तरह से कटिंग करनी है। तो देख सकते हैं Friends, यहाँ पर हम इसकी इस तरह से कॉपी टाइप में बनाएंगे और इसके अंदर लगा के चेक कर लेंगे इस तरह से ग्लू स्टिक। और अब आप समझ भी गए होंगे कि यहाँ पर मैं क्या बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। जी हाँ Friends, आप बिल्कुल सही समझे हैं। यहाँ पर हम बनाने जा रहे हैं glue gun, वो भी glow plug के द्वारा। और अब ये जो सेल का दूसरा वाला कवर है उसको पहले वाले कवर के साथ में इस तरह से सेट करेंगे। तो सबसे पहले इस वाले सेल के कवर के अंदर इस तरह से ग्लू स्टिक डाल के देख लेंगे। और यहाँ पर ये जो ग्लू स्टिक है ये ग्यारह एम एम की है। तो यहाँ पर मैं ये जो चादर है इसको थोड़ा सा घिस लेता हूँ ताकि इसके अंदर जो सोल्डरिंग है वो अच्छे से हो जाए। Friends, इस वीडियो के अंदर भी मैं हर बार की तरह आपसे एक सवाल करूंगा और comment box में जिसका सबसे पहले सही जवाब आएगा वीडियो पब्लिश के तीन दिन बाद मैं उसका कमेंट पिन करूंगा, यानी उसका जो कमेंट है वो टॉप पे रहेगा। तो आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आगे मैं आपसे एक सवाल करने वाला हूँ। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने इसको इस तरह से बना लिया है और यहाँ पर ये देखिए जो ग्लू स्टिक है वो भी अच्छी तरीके से लग रही है। अब Friends यहाँ पर हम एम सील लेंगे और एम सील को इसके ऊपर इस तरह से लगाएंगे जहाँ पर हमने सोल्डरिंग की है। और मैं आपको बहुत ही अच्छी तरीके से ये टेस्टिंग करके बताऊंगा, तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो अप्रोक्सीमेटली आधे घंटे में एम सील सूख जाती है और अब हम इसको फिक्स करेंगे glow plug के साथ में। तो यहाँ पर मैं इसको तार के द्वारा अच्छे से बांध देता हूँ और आप चाहे तो अपने हिसाब से भी इसको फिक्स कर सकते हैं। यहाँ पर आप कोई भी तार ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप भी कॉपर का ले। मेरे पास कॉपर का अवेलेबल था तो मैंने ये लगा दिया। तो यहाँ पर भी हम वही बैटरी लेंगे 12 वोल्ट की और सेम जैसे हमने soldering iron use किया था सेम वैसे ही इसको भी यूज करेंगे बैटरी के इस तरह से अटैचमेंट करके। तो देख सकते हैं इस तरह से हमने कर दिया है और यहाँ पर हमने स्विच को ऑन कर दिया है। फ्रेंड, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि जो glow plug है वो तुरंत गर्म हो जाता है, इसलिए यहाँ पर हम एक स्विच का यूज कर रहे हैं। और Friends यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा गर्म भी होता है, तो यहाँ पर हम बार बार में स्विच को ऑन ऑफ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पर इसके अंदर आप जो धुआं देख रहे हैं उड़ती हुई, ये जो एम सी एल हमने लगाई थी ये उसी की है। तो ये थोड़ी देर के बाद में ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी। और देख सकते हैं बहुत ही तेज़ी के साथ में यहाँ पर बिल्कुल पानी की तरह यहाँ पर जो ग्लू स्टिक है वो निकल रही है। और आप यहाँ पर जो glow plug है उसको भी देख सकते हैं। लेकिन आपके हाथ में एक चीज़ है, वो है स्विच। तो आप स्विच का यूज करके बिल्कुल आसानी से अपने हिसाब से इसको यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ़िलहाल मैंने स्विच को ऑफ नहीं किया है। तो चलिए अब हम स्विच को ऑफ करते हैं और देखिए यहाँ पर कितनी आसानी से जो glue gun है वो काम करती है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने स्विच को ऑफ कर दिया है और अब आप देखिए जो glow plug है हमारा अभी भी गर्म है। तो ये देखिए स्विच ऑफ है और ये देखिए बिल्कुल जो glue gun काम करती है उसी प्रकार से ये भी कर रही है। तो यहाँ पर ये जो तीनों आइडिया मैं आपको बता रहा हूँ, ये तीनों एक्सपेरिमेंट जो मैं आपको बता रहा हूँ glow plug के, तो ये आप इमरजेंसी में यूज में ले सकते हैं। और ये है glow plug का तीसरा useful idea. तो जैसा कि आप देख सकते हैं इस glow plug को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है और यहाँ पर मैं ले रहा हूँ एक पानी से भरी भगोनी और देख सकते हैं इस तरह से ये जो पत्ती है इसके अंदर मैं glow plug को इस तरह से डाल दूंगा। ये मैंने पहले ही कटिंग कर ली थी इस तरह से। तो अब आप समझ गए होंगे Friends कि हम glow plug को water heater के यूज में लेने वाले हैं। तो यह है हमारा तीसरा useful idea. तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक डिजिटल थर्मामीटर ले लिया है। तो चलिए इसके क्लिप्स को भी हम बैटरी के साथ में कनेक्ट कर देते हैं। अब जैसे ही मैं यहाँ पर स्विच को ऑन करूँगा तो आप पानी गर्म होने की आवाज़ यहाँ पर सुन सकते हैं। साथ ही आप थर्मामीटर में भी देख सकते हैं कि किस तरह से जो टेम्परेचर है वो बढ़ रहा है। यहाँ पर मेरे पास एक माइक है, तो माइक के द्वारा यहाँ पर मैं आपको आवाज़ सुना रहा हूँ। तो Friends यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल लाइव बताने की कोशिश कर रहा हूँ, देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट कर देता हूँ ताकि जो पानी है वो जल्दी गर्म हो जाए। कहने का मतलब यह है Friends कि वीडियो थोड़ा जल्दी ख़त्म हो जाए ताकि जो आपका कीमती समय है वो ख़राब ना हो। अब जैसा कि Friends मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं एक सवाल करूंगा और comment box में जिसका सही आंसर होगा सबसे पहले उसके कमेंट को पिन करूंगा। तो यहाँ पर आज का जो सवाल है वो ये है, इस वीडियो में हमने soldering iron बनाने के लिए कितने वाट के soldering iron की बिट ली थी। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले जिसका सही जवाब आएगा उस बंदे का पिन कमेंट कर दूंगा वीडियो पब्लिश के तीन दिन बाद। तो देख सकते हैं Friends यहाँ पर पानी इतना हीट हो गया है कि लगभग 77.6 डिग्री सेल्सियस पे पहुंच गया है। और मुझे लगता है कि अब थर्मामीटर का वायर भी मुझे हटा लेना चाहिए, नहीं तो यहाँ पर यह भी पिघलने की पूरी पूरी संभावना है।
तो उम्मीद करता हूँ Friends glow plug के ये तीनों आइडिया आपको बहुत पसंद आए होंगे। तो यार प्लीज़ इस वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर, और जिन्होंने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऑल पे क्लिक कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. धन्यवाद दोस्तों।